नमस्कार, स्पोर्ट्स स्कैन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ आनंद श्रीवास्तव। देश और दुनिया की तमाम खेल खबरों पर चर्चा के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है जाने माने खेल विशेषज्ञ राकेश थपलियाल जी को। राकेश जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आपको और सभी सुनने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्कार।
सबसे पहले शुरू करते हैं हेडलाइन से। चैंपियंस लीग फुटबॉल के फाइनल में बायर्न म्यूनिख का सामना पेरिस सेंट जर्मेन से। इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच तीसरा और अंतिम टेस्ट मैच कल से साउथैम्पटन में। प्राग ओपन टेनिस टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में आज सुमित नागल और स्टैनिस्लास वावरिंका होंगे आमने सामने और वर्ष के अंतिम ग्रैंड स्लैम अमरीकी ओपन के लिए जारी हुई डबल्स रैंकिंग। सबसे पहले बात करते हैं चैंपियंस लीग की। बुंडेसलीगा चैंपियन बायर्न म्यूनिख ने चैंपियंस लीग के फाइनल में जगह बना ली है। कल खेले गए सेमीफाइनल में बायर्न ने फ्रेंच क्लब लियोन को तीन शून्य से पराजित किया। बायर्न के लिए सर्ज गैबरी ने अट्ठारहवें और तैंतीसवें मिनट में दो गोल किए। मैच समाप्त होने से दो मिनट पहले पोलैंड के स्ट्राइकर रॉबर्ट लेवेंडोस्की ने टीम का तीसरा गोल किया। लिस्बन में 24 August को होने वाले फाइनल में बायर्न का सामना Ligue one champion Paris Saint Germain से होगा। पीएसजी की टीम एक दशक में पहली बार फाइनल में पहुँची है। आशा के अनुरूप प्रदर्शन बायर्न का।
बिल्कुल, जैसा उनका नाम वैसा उनका ज़बरदस्त प्रदर्शन, और अगर वो जीतते हैं तो ये उनका छठा खिताब होगा। बहुत ज़बरदस्त उनका प्रदर्शन चल रहा है और उनके जो लेवेंडोस्की हैं उनकी टैली जो है यहाँ पर पंद्रह सोलह गोलों की हो गई है, तो बहुत ज़बरदस्त वो फॉर्म में चल रहे हैं, लगातार अच्छे गोल चल कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि जो जर्मन टीम है उसके लिए थोड़ा सा दिक्कत वाली बात होगी, एक सितारों से भरी टीम और जिसका इतना पूरा पुराना अच्छा बैकग्राउंड होता है उसके खिलाफ खेलना, लेकिन उनके लिए खोने के लिए इतना नहीं होगा। मुझे लगता है कई बार जो चैंपियन टीम होती है, अभी बुंदेसलीगा की चैंपियन है, उसके खिलाफ जब आप खेल रहे होते हैं तो आपके पास खोने के लिए कम होता है, उस टीम के ऊपर दबाव थोड़ा सा ज्यादा रहता है, जिससे लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई वो यहाँ पर चैंपियन बनेगी।
लेकिन पीएसजी के पास भी बड़े नाम है, नेमार जैसा खिलाड़ी है, एंगल डी मारिया जैसा प्लेयर है। मुकाबला कितना कड़ा होगा?
देखिए, जब फाइनल होता है ना तो पिछले सारे प्रदर्शन अलग छूट जाते हैं, जो नॉकआउट मुकाबले होते हैं वो एकदम अलग हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि फाइनल में जब दोनों टीमें उतरती हैं तो एक बराबरी के हिसाब से उतरती है, लेकिन एक टीम जिसने ज्यादा खिताब जीते हुए होते हैं और जिसका एक पुराना इतिहास होता है तो उसके जो सपोर्टर हैं वो वो भी ज्यादा होते हैं।
जी।
आपने नेमार का नाम लिया कि दूसरी टीम में नेमार है, तो मुकाबला तो अच्छा होगा, लेकिन वो देखने वाली बात है कि सपोर्ट बेस किस टीम का ज्यादा चला रहा है।
जी।
कि आप पूरी दुनिया में अगर देखेंगे दोनों टीमों का नाम किसी के आगे लेंगे तो बायर्न म्यूनिख का जो इतिहास रहा है, जो लोग जितना उसको जानते होंगे वो इस क्लब को उतना परिचित नहीं होंगे।
जी।
तो आज इस क्लब के जर्मन के पास एक मौका होगा कि भाई वो जब फाइनल में खेलेंगे बायर्न म्यूनिख के खिलाफ तो पूरा जोर लगाकर खेलेंगे और शानदार प्रदर्शन उनकी तरफ से इसमें दिखाई देगा।
जी। बायर्न म्यूनिख की टीम ने सेमीफाइनल की बात करें और उससे पहले क्वार्टर फाइनल में इस टीम ने जबरदस्त प्रदर्शन किया था और स्पेन की जो मशहूर क्लब बार्सिलोना को बहुत बुरी तरीके से हराया था और अगली खबर उसी पर है। स्पेन के फुटबॉल क्लब बार्सिलोना ने रोनाल्ड कोमैन को नया कोच नियुक्त किया है। Spanish football club FC Barcelona ने बायर्न म्यूनिख से चैंपियंस लीग में पिछले सप्ताह दो आठ की शर्मनाक हार झेलने के बाद अपने कोच क्यू क्यू सेटियन को बर्खास्त करने के बाद कोमैन को नया कोच बनाया है। बार्सिलोना ने कोमैन के साथ दो साल का करार किया है। रोनाल्ड कोमैन वर्तमान में हॉलैंड की राष्ट्रीय टीम के कोच थे। क्लब ने कहा है कि पूर्व डिफेंडर कोमैन के साथ जून 2022 तक करार किया गया है। कोमैन जोहान क्रफ की सफल टीम के सदस्य रहे थे, जिसे ड्रीम टीम के नाम से भी जाना जाता था। कोमैन ने उन्नीस सौ बानवे में बार्सिलोना की पहली यूरोपियन कप सफलता में विजयी गोल दागा था। अब कितनी बड़ी चुनौती होगी, ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि लियोनेल मेसी वहाँ से छोड़कर या तो मैनचेस्टर सिटी जा सकते हैं या फिर पीएसजी को ज्वाइन कर सकते हैं।
देखिए, जब भी कोई नया कोच आता है, खासतौर पे एक ऐसा खिलाड़ी जो पहले उस क्लब के लिए खेल चुका हो, उसकी जो बड़ी जीत होती है उसमें भूमिका निभा चुका हो, जब वो एक कोच के रूप में उस क्लब के साथ जुड़ता है तो एक बड़ा भावनात्मक वो माहौल तो होता ही है उसके लिए वहाँ पर जाना।
जी।
और जब आप बीच में किसी दूसरे कोच को हटाकर आपको जब जिम्मेवारी सौंपी जाती है तो मुझे लगता है वो जिम्मेवारी आपके ऊपर थोड़ा सा दबाव लेकर आती है। और जितने भी खिलाड़ी या कोचेज होते हैं, जब वो दबाव में होते हैं तो मुझे लगता है कि मैक्सिमम के साथ क्या होता है कि दबाव में उनका प्रदर्शन और बेहतरीन होकर निखर कर आता है सामने।
जी।
और इस चीज को समझते हैं कि जो क्लब फुटबॉल है उसके अंदर कितना जबरदस्त प्रेशर होता है, एक खिलाड़ी के रूप में उन्होंने उस दबाव को झेला हुआ है और राष्ट्रीय टीम के साथ भी आपने उस प्रेशर को झेला हुआ है।
जी।
तो मुझे लगता है कि एक लंबा करार उनके साथ किया गया दो साल का, तो दो साल में वो टीम को किस तरह की शेप देते हैं, कितनी सफलताएँ दिला पाते हैं, तो एक अच्छी प्लानिंग के साथ एक लंबी प्लानिंग वो यहाँ पर करके आएँगे और टीम अगर उनके हिसाब से खेलती है तो मुझे लगता है कि टीम के लिए वो एक एसेट साबित होंगे।
जी। जी बिल्कुल। और दबाव आपने बात की तो दबाव इस लिहाज से भी होगा कि बार्सिलोना ने पिछले 12 साल में ये पहला ऐसा सीजन था जिसमें उसने कोई ट्रॉफी नहीं जीती है।
हाँ, वो इस चीज इसी वजह से उसके कोच को जो है हटाया गया ना बीच में।
जी।
तो मुझे लगता है कि एक नई तरह की प्लानिंग बनेगी। जब नया एक कोच आता है तो आप देखिए कि सारी रणनीति उसी हिसाब से बनती है कि कोच कैसा किस खिलाड़ी से कैसा प्रदर्शन चाहता है, किस खिलाड़ी को किस भूमिका में लेना चाहता है।
जी।
तो कई बार एक छोटी छोटी चीजें होती हैं वो आपको बिल्कुल आपका जो प्रदर्शन है उसमें एक बदलाव लेके आ जाती हैं।
जी बिल्कुल, एक से बढ़कर एक बड़े नाम हैं, लियोनेल मेसी हैं, लुइस सुआरेज हैं, आर्तुरो विडाल हैं, लेकिन दुर्भाग्य से कहें कि ये तीनों खिलाड़ी हो सकता है कि इस सत्र के अंत के बाद क्लब को अलविदा कह दें। दिल्ली फुटबॉल संघ डीएसए के सबसे अनुभवी प्रशासकों में से एक एनके भाटिया को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये सम्मान समारोह दिल्ली के doctor B R Ambedkar stadium में आयोजित किया गया था। हाल ही में आई लीग में शामिल किए गए राजधानी के सुदेवा फुटबॉल क्लब ने फुटबॉल में अहम योगदान के लिए डीसीए के सदस्यों को सम्मानित किया।
फुटबॉल की एक और खबर है, भारत के 2017 फीफा अंडर 17 विश्व कप टीम के सदस्य बोरिस सिंह थांगजाम को आज कोविड 19 जाँच में पॉजिटिव पाया गया। इस तरह वो सक्रिय फुटबॉलरों में संक्रमित होने वाले पहले खिलाड़ी हैं। इम्फाल के 20 साल के बोरिस 2017 में भारत में आयोजित अंडर 17 विश्व कप में भारत के तीन में से दो मैचों में खेले थे। उन्हें मणिपुर में क्वारंटीन में रखा गया है। फुटबॉल के बाद अब बात क्रिकेट की। इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला का तीसरा और अंतिम मैच साउथहैम्पटन में कल से खेला जाएगा। आइए सुनते हैं सबसे पहले रवि कपूर की इस पर एक रिपोर्ट।
मेजबान इंग्लैंड की कोशिश इस मुकाबले को जीतकर या ड्रॉ कराकर श्रृंखला अपने नाम करने की होगी। दूसरी ओर पाकिस्तान टीम की बात करें तो पहला मैच मामूली अंतर से गंवाने के बाद टीम हर हाल में यहां जीत दर्ज करना चाहेगी। मेजबान इंग्लैंड के लिए बेन स्टोक्स इस मैच के लिए भी उपलब्ध नहीं होंगे। गेंदबाजी में जोफ्रा आर्चर को अंतिम एकादश में जगह मिलती है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। इंग्लैंड की सलामी जोड़ी ने अब तक निराश किया है। ऐसे में उन पर बेहतर प्रदर्शन करने का दबाव होगा। घरेलू सरजमी पर जेम्स एंडरसन और स्टुअर्ट ब्रॉड की जोड़ी एक बार फिर पाकिस्तानी बल्लेबाजों के लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है। पाकिस्तान की चिंता उसके कप्तान और अनुभवी बल्लेबाज अजहर अली की खराब फॉर्म है। शान मसूद, बाबर आजम और दूसरे टेस्ट मैच में अपनी बल्लेबाजी से प्रभावित करने वाले मोहम्मद रिजवान पर एक बार फिर पाकिस्तानी फैंस की नजरें टिकी होंगी। एक दशक बाद टीम में वापसी करने वाले फवाद आलम दूसरे टेस्ट मैच में बिना कोई रन बनाए आउट हो गए थे। ऐसे में देखना होगा कि मिसबाह उल हक और अजहर अली की जोड़ी उन्हें इस मैच में मौका देती है या नहीं। शाहीन अफरीदी, नसीम शाह के साथ यासिर शाह पर इंग्लैंड के बल्लेबाजों को सस्ते में आउट करने का दबाव होगा। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाज से दोनों ही टीमें मैच में जीत दर्ज कर महत्वपूर्ण अंक जुटाने की कोशिश करेंगी। तीसरा टेस्ट मैच निर्धारित समय से 30 मिनट पहले से शुरू होगा। दूसरा टेस्ट मैच इसी मैदान पर बारिश और खराब मौसम के कारण बुरी तरह प्रभावित हुआ था, जिसके बाद दोनों टीमों ने ये निर्णय लिया है। तीन टेस्ट मैचों की श्रृंखला में मेजबान इंग्लैंड एक शून्य से आगे है। Ravi Kapoor, sports scan.
Rakesh ji, advantage England या पाकिस्तान?
देखिए, अभी के हिसाब से देखा जाए तो एडवांटेज इंग्लैंड ही मानी जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान की टीम से जैसी उम्मीद थी वैसा प्रदर्शन वो कर नहीं पाए।
जी।
और पहले टेस्ट में ही हार से उनके कप्तान की आलोचना का दौर शुरू हो गए, उनको बदलने की बात होने लग गई थी।
जी।
तो मुझे लगता है कि जो एक सीरीज के बीच में इस तरह की बातें होनी नहीं चाहिए थी, लेकिन वो वहाँ पर हुई। और खासतौर पर सबकी नजरें जैसे एक उभरते बल्लेबाज फवाद आलम पर लगी हुई थी, वो वहाँ पर वैसा प्रदर्शन उनका निराशाजनक ही रहा है।
जी।
तो बड़ी उम्मीदों के साथ वो टीम में लिए गए हैं और अब देखने वाली बात होगी कि इस तीसरे और अंतिम टेस्ट में कैसा वो प्रदर्शन करते हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी चीज है कि इंग्लैंड की जो क्रिकेट है ना, उसमें बारिश और क्रिकेट का एक चोली दामन का साथ रहता है।
जी, बिल्कुल।
तो यहाँ पर पहला जो दूसरा टेस्ट मैच है वो बारिश की वजह से बुरी तरह से बाधित रहा और ड्रॉ पे समाप्त हुआ।
जी।
दर्शक भी बड़े निराश हुए और इंग्लैंड और पाकिस्तान के जो समर्थक हैं उनको भी बड़ी निराशा हाथ लगी क्योंकि जब बारिश की वजह से आपका मैच लगातार समय जो है खराब होता है और तीसरा टेस्ट भी फिर पहले से ही तय था कि भाई इसी जगह पे खेला जाएगा।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो और आपकी उम्मीदें ये लगती हैं कि लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि भाई इसमें कितना खेल हो पाएगा, कितना नहीं हो पाएगा, बारिश की भूमिका खलनायक के रूप में कैसी रहेगी। और अंपायरों ने पहले ही समझ लिया कि भाई बारिश की वजह से खेल तो काफी बर्बाद होगा, तो ये तय किया गया कि भाई तीस मिनट जल्दी मैच इसको शुरू किया जाए।
जी।
लेकिन वही है कि इस तीस मिनट की वजह से कितनी भरपाई आप कर पाएंगे, क्योंकि बारिश से तो इंग्लैंड में हमेशा से ही रहता है, क्रिकेट सीजन के दौरान बहुत ही खेल खराब होता है।
जी।
और अगर ये मैच कहीं और होता तो शायद थोड़ी सी उम्मीद बनती, लेकिन अब यहाँ तो बारिश का मौसम चली चल ही रहा है।
क्या लगता है पिछले टेस्ट मैच में सिर्फ 134 ओवर का खेल हो सका, क्या रणनीति होगी दोनों कप्तान की? टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करें?
देखिए, वो डिपेंड करता है कि पिच की और मौसम की कैसी कंडीशन है और मुझे लगता है कि जिस तरह से बारिश का माहौल चल रहा है तो हो सकता है कि जो टॉस जीतेगा वो पहले फील्डिंग करने का वो ले सकता है वहां पर।
जी।
अगर पिच की कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करेगा, ग्राउंड की कैसी है कंडीशन, मैच से पहले ही रात या सुबह किस तरह का होता है, बारिश हुई है कि नहीं हुई है, बहुत सी चीजें मैटर करती हैं। तो ये अभी यहाँ बैठकर इतनी दूर हमारे लिए जज कर पाना कि भाई कैसा होगा, टॉस जीत के कौन क्या करना चाहेगा, तो मुझे लगता है वो बड़ा मुश्किल है। और पाकिस्तान की टीम अगर पहले बल्लेबाजी भी करेगी तो भी उसके लिए मुश्किल हो सकती है, क्योंकि हम देखें कि इंग्लैंड के जो तेज गेंदबाजों की जोड़ी है जेम्स एंडरसन और स्टुअर्ट ब्रॉड की, वो बहुत जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं और पाकिस्तानी बल्लेबाज जो है वो उतनी फॉर्म में है नहीं, तो उनके लिए दिक्कतें तो होंगी।
जी बिल्कुल।
लेकिन आप देखिए कि एक फर्क होता है टीम का, चाहे अगर आप अच्छे बल्लेबाज हैं तो चाहे आप पहले बल्लेबाजी करें चाहे बाद में, थोड़ा सा फर्क पड़ता है।
जी। जी।
लेकिन अगर आप अच्छी फॉर्म में आपके बल्लेबाज नहीं चल रहे हैं तो आप बाद में भी बल्लेबाजी करके बच नहीं पाएंगे यहाँ पर। तो पलड़ा तो मुझे लगता है कि इंग्लैंड का ही भारी है, लेकिन पाकिस्तान की टीम वो इस चीज के लिए जानी जाती है कि वो रिटेलिएट करती है एकदम से, पूरी ताकत वो यहाँ पर झोंकेंगे। जब जब वो डाउन होते हैं पाकिस्तानी खिलाड़ी तो उनकी एक हमेशा से खासियत है कि वो एक प्रहार करते हैं विपक्षी टीम के ऊपर।
जी।
तो मुझे लगता है अपनी पूरी ताकत के साथ पाकिस्तान की टीम एकजुट होकर इस टेस्ट मैच में बेहतरीन प्रदर्शन कर सीरीज को बराबर कराना चाहेगी।
जी बिल्कुल, और उम्मीद करते हैं दोनों टीमों के बीच रोमांचक मुकाबला देखने को मिलेगा। जैसे जैसे ये टेस्ट मैच कल से शुरू होगा, इसके पल पल की जानकारी हम स्पोर्ट्स स्कैन के माध्यम से आप तक पहुंचाते रहेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज पूर्व कप्तान मोहम्मद यूसुफ को लाहौर स्थित राष्ट्रीय हाई परफॉर्मेंस सेंटर का बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया है। टेस्ट क्रिकेट में 7,530 और वनडे में 9,720 रन बनाने वाले यूसुफ इस केंद्र में प्रशिक्षकों की अगुवाई करेंगे। मुश्ताक अहमद इस केंद्र के स्पिन गेंदबाजी सलाहकार हैं।
आईपीएल की बात करें तो चेन्नई सुपर किंग्स के अनुभवी ऑफ़ स्पिनर हरभजन सिंह निजी कारणों से अपनी टीम के साथ कल संयुक्त अरब अमारात के लिए रवाना नहीं होंगे। खबरों के अनुसार हरभजन एक सप्ताह या दस दिन के बाद यूएई के लिए रवाना होंगे। आईपीएल का आयोजन यूएई में 19 सितंबर से 10 नवंबर के बीच होना है। हरभजन सहित चेन्नई के पाँच खिलाड़ी फ़िलहाल यूएई नहीं जा रहे हैं। इन खिलाड़ियों में फाफ डुप्लेसिस और लुंगी एनगिडी शामिल हैं, जो सितंबर की शुरुआत में यूएई पहुँचेंगे। इसके अलावा इमरान ताहिर, मिचेल सेंटनर और Dwayne Bravo Caribbean Premier League में खेलने के कारण टीम से फ़िलहाल नहीं जुड़ पाएँगे। चेन्नई में शिविर में शामिल नहीं रहने वाले ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा कल टीम के साथ यूएई के लिए रवाना होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले चुके पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को पत्र लिखकर उनके योगदान को सराहा है। धोनी ने इसके लिए श्री मोदी का आभार व्यक्त किया है। भारत को अपनी कप्तानी में दो विश्व कप और चैंपियंस ट्रॉफी तथा नंबर एक टेस्ट रैंकिंग दिलाने वाले धोनी ने 15 अगस्त को संन्यास की घोषणा कर अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह दिया था। एक बड़े खिलाड़ी को एक बड़ा सम्मान।
देखिए, बहुत बड़ा ये सम्मान मैं कहूँगा कि और हमारे जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हैं, बहुत ज़बरदस्त खेल प्रेमी हैं और शायद कम लोग इस चीज़ को जानते होंगे कि प्रधानमंत्री बनने से पहले वो गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रहे थे और प्रधानमंत्री पद संभालने के बाद उन्होंने इस पद से इस्तीफा दिया था।
जी।
तो बड़े अच्छे क्रिकेट प्रेमी हैं। दूसरे खेलों के लिए तो आप हम देख ही रहे हैं कि तमाम योजनाएँ सरकार की तरफ़ से ऐसी आ रही हैं। वो सारा नरेंद्र मोदी जी का जो मार्गदर्शन है, उसके तहत खेल मंत्रालय बहुत ज़बरदस्त प्रदर्शन हमारा कर रहा है और घर घर तक जो है खेलों की सुविधाएँ और जो मदद होती है खिलाड़ियों के लिए वो पहुँच रही है।
जी।
और यहाँ पर ये जो दिखाता है कि एक हमारे धुरंधर खिलाड़ी ने जब संन्यास लिया तो देश का प्रधानमंत्री उन्हें दो पेज की चिट्ठी लिखकर जो शुभकामनाएँ दी हैं और जो उनके करियर को सराहा है, मुझे लगता है कि बहुत बड़ी ये चीज़ है और इसको धोनी अपनी यादों में हमेशा संजो कर रखना चाहेंगे और इस चिट्ठी को मुझे लगता है कि वो जैसे क्रिकेट में जो उपलब्धियाँ उन्होंने हासिल की है, वो ट्रॉफियाँ संभाल के रखते हैं या वो सर्टिफिकेट जो खेलों में उनको मिले हैं तो इस चिट्ठी को भी वो आजीवन बहुत संभाल कर रखेंगे।
बिल्कुल। राकेश जी, आप दर्शकों से खेल पत्रकारिता से जुड़े रहे, कोई ऐसा अवसर पहले आपको दिखाई देता है कि प्रधानमंत्री ने किसी खिलाड़ी को संन्यास लेने के बाद उसको शुभकामनाएँ दी हैं?
नहीं, देखिए, अभी हाल फ़िलहाल में तो याद नहीं पड़ता है कि ऐसा हो, लेकिन आजकल क्या है कि प्रचार के माध्यम काफ़ी हैं।
जी।
पहले इतने प्रचार के माध्यम नहीं हो सकते तो हो सकता है कि कभी ऐसे दिए गए हों और वो उसको उतना जानकारी में मतलब पब्लिक की जानकारी में उपलब्ध ना रहे हों, लेकिन आज जैसे ही हमने भी ट्विटर में देखा कि महेंद्र सिंह धोनी ने तुरंत उनका धन्यवाद अदा किया और उसने उन्हें इस चीज़ पे कहा कि भाई जो सैनिक होता है, खिलाड़ी होता है, जो देश के लिए खेलता है अच्छा प्रदर्शन करता है तो वो इन सब चीज़ों से बड़ा प्रोत्साहित होता है कि कोई उनके प्रदर्शन को सराहे।
जानकारी में ना आए। जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल। और धोनी के फैंस को इंतज़ार है कि कब आईपीएल शुरू हो और एक बार फिर धोनी के हेलीकॉप्टर शॉट को वहाँ देखने का मौका मिले।
टेनिस की बात करते हैं। प्राग ओपन टेनिस टूर्नामेंट में भारतीय खेल प्रेमियों की निगाहें सुमित नागल पर टिकी हुई हैं। आइए सुनते हैं इस टूर्नामेंट पर वीरेंद्र कौशिक की ये report।
Sumit Nagal Prague open tennis tournament के सिंगल्स क्वार्टर फाइनल में पहुँच गए हैं। नागल ने दो घंटे 21 मिनट चले दूसरे दौर के मुकाबले में चेक गणराज्य के जिरी लेहेचका को पाँच सात, छह सात, छह तीन से मात दी। अंतिम आठ के मैच में सुमित नागल का सामना अब से कुछ देर बाद शीर्ष वरीयता प्राप्त स्विट्जरलैंड के स्टैनिस्लास वावरिंका से होगा। डबल्स में भी सुमित नागल क्वार्टर फाइनल में पहुँच गए हैं। प्री क्वार्टर फाइनल में नागल ने बेलारूस के इलिया इवांस्का के साथ ऑस्ट्रेलिया के अर्टेम सिताक और स्लोवाकिया के इगोर जेलनी की जोड़ी को उतार चढ़ाव भरे मुकाबले में तीन छह छह तीन दस आठ से हराया। दिविज शरण और हॉलैंड के रॉबिन हास की जोड़ी भी अंतिम आठ में पहुँच गई है। शरण और हास की जोड़ी ने चेक गणराज्य के जोनास फोर्तेक और माइकल वर्बेंस्की की जोड़ी को छह तीन छह दो से हराया। एन बालाजी और बेल्जियम के कीमार कोपेजांस की जोड़ी का इस समय क्वार्टर फाइनल में कनाडा के एस डीएज और स्लोवेनिया के ब्लाज रोला की जोड़ी के साथ मुकाबला हो रहा है। बालाजी और कीमर की जोड़ी को पहले सेट में हार का सामना करना पड़ा है। वीरेंद्र कौशिक, स्पोर्ट्स स्कैन।
सबसे पहले तो हम अपने श्रोताओं को बता दें कि जो बालाजी का मुकाबला चल रहा था, वो मैच बालाजी और कोपेजांस की जोड़ी जो है वो हार गई है, डियाज और रोला की टीम जीत गई है। राकेश जी, सुमित नागल के लिए बड़ा मुकाबला, एक बार वो फेडरर को एक सेट में हरा चुके हैं, यहाँ भी कुछ उलटफेर।
देखिए, अब आप एक नामी खिलाड़ी और जो टूर्नामेंट में शीर्ष वरीयता प्राप्त हो स्टैनिस्लास वावरिंका का नाम पूरी दुनिया जानती है कि वो किस तरह के खिलाड़ी हैं और उनके खिलाफ सुमित नांगल को कोई बहुत ज़्यादा आप देखेंगे तो सब ये कहेंगे कि वावरिंका का पलड़ा भारी है, लेकिन सुमित नांगल के लिए एक यादगार मैच ये हो सकता है। उनकी कोशिश होगी कि इसमें बेहतर से बेहतर प्रदर्शन यहाँ पर करें और उनका जो सर्वश्रेष्ठ टेनिस है आज तक का, वो यहाँ पर निकल के आए इस वावरिंका के खिलाफ इस मुकाबले में। जैसा आपने बताया कि फेडरर के खिलाफ जब एक सेट उन्होंने जीता तो उस वजह से भी उनको काफ़ी नाम मिला टेनिस की दुनिया के अंदर, लोगों ने उनको बड़ा सराहा था।
जी।
तो आज उनके पास एक बार फिर मौका एक टॉप क्लास टेनिस खिलाड़ी के खिलाफ, और मुझे लगता है कि उनके तरकश में जितने तीर हैं वो चाहेंगे कि इस मैच में झोंके और अगर वो एक अच्छी फाइट उनको दे पाए तब भी मुझे लगता है कि बहुत एक तारीफ़ होगी। और वावरिंका के ऊपर थोड़ा दबाव होगा, क्योंकि देखिए सुमित नागल एक उभरते हुए खिलाड़ी हैं हिंदुस्तान के, उनका उतना नाम नहीं है, तो वावरिंका का उनके साथ जब ज़्यादा आपने उनको खिलाड़ी को ज़्यादा देखा नहीं होता, जिस खिलाड़ी को जो बड़े खिलाड़ियों के खिलाफ ज़्यादा खेले नहीं होते, तो उसके खिलाफ थोड़ा सा कहीं ना कहीं नामी खिलाड़ी के ऊपर एक दबाव सा रहता है।
जी। जी।
तो मुझे लगता है कि मैच एक अच्छा देखने को मिले तो हिंदुस्तानी यही चाहेंगे।
जी बिल्कुल, सबकी उम्मीद यही है कि सुमित नागल यहाँ कोई अपसेट कर सकें। उधर अमरीकी ओपन की बात करें तो वहाँ डबल्स के लिए रैंकिंग जारी की गई है, क्या कुछ है इस रैंकिंग में, आइए सुनते हैं वीरेंद्र कौशिक से।
बॉब और माइक ब्रायन वर्ष के अंतिम ग्रैंड स्लैम अमेरिकी ओपन के पुरुष डबल्स में भाग नहीं लेंगे। इस निर्णय के बाद से अमेरिका के 42 वर्षीय इन जुड़वा भाइयों के करियर का अंत माना जा रहा है। 16 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन ब्रायन बंधुओं ने न्यूयॉर्क में पाँच ग्रैंड स्लैम जीते, जिनमें आखिरी बार 2014 में जीत मिली थी। माइक ने जैक सोक के साथ 2018 में उस समय खिताब जीता जब बॉब कूल्हे के ऑपरेशन के बाद उपचार करा रहे थे। अमेरिकी टेनिस संघ ने महिला और पुरुष युगल वर्ग की वरीयता की घोषणा की। पुरुष वर्ग में कोलंबिया के रॉबर्ट फरा और जुआन सेबेस्टियन केबल को शीर्ष वरीयता दी गई है। महिला वर्ग में टीमिया बेबोस और क्रिस्टीना म्लादेनोविच टॉप सीड जोड़ी की हैसियत से टूर्नामेंट में उतरेंगी। बेलारूस की आरियाना सेबेलेंका और बेल्जियम की एलिस मर्टेंस की जोड़ी को दूसरी वरीयता दी गई है। तीन बार की चैंपियन किम क्लाइस्टर्स को डबल्स में वाइल्ड कार्ड मिला है। वो हेली बाप्तिस्ते के साथ जोड़ी बनाकर खेलेंगी। टूर्नामेंट 31 August से सिंगल्स मुकाबलों के साथ शुरू होगा। डबल्स मुकाबले 2 सितंबर से खेले जाएँगे। इसमें कोविड 19 महामारी के कारण चौसठ की बजाय 32 टीमों को ही प्रवेश दिया गया है। Sports scan Virendra Kaushik.
Rakesh ji, समय नहीं है कि अमेरिकी ओपन के इस खबर पर आपसे चर्चा करें। आप स्टूडियो में आए तमाम खेल खबरों पर विशेषज्ञ राय साझा की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद आपका।
स्पोर्ट्स स्कैन का आज का अंक यहीं समाप्त होता है। पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।